यार काश कुछ ऐसा हो जाए जिससे जो मैं चाहता हूँ वो मेरे को मिल जाए, मेरा बिजनेस चलने लग जाए, मेरा स्टार्टअप सक्सेसफुल हो जाए, मैं मतलब मैं सक्सेसफुल होना है यार मेरे को। लेकिन नहीं भाई, ये जो overnight success होता है ना, इससे बेकार चीज़ दुनिया में कोई हो ही नहीं सकती। अब तू बोलेगा धनंजय भाई तू क्या बोल रहा है, सक्सेस तो सक्सेस होती है ना, चाहे वो जैसे मर्जी मिले, चाहे वो ओवरनाइट हो या फिर वो मेहनत करके हो, मेन मोटिव तो सक्सेसफुल होना है ना। नहीं मेरे भाई, अगर तू ये वीडियो पूरी देखता है तो तेरे भाई की गारंटी है कि तेरा overnight success, फेलियर और स्ट्रगल को लेके पर्सपेक्टिव ही चेंज हो जाएगा। मान ले दो बंदे हैं, ए और बी। ए ने सक्सेसफुल होने का ठान लिया और बी ने भी ठान लिया। इसने मेहनत करी, पहली बार सक्सेसफुल होने की कोशिश करी, पहला ट्राई किया फेल हो गया, दूसरा ट्राई किया उसमें ही फेल हो गया, लेकिन जब इसने तीसरा ट्राई किया तो आखिरकार इसको सक्सेस मिल गई। लेकिन वहीं पे बी ने जब शुरुआत करी तो वो पहली ट्राई में ही सक्सेसफुल हो गया। अब तो मुझे कहेगा धनंजय भाई फिर बी की किस्मत होगी ना, या फिर उसने मेहनत करी होगी, तू क्यों जेलस फील कर रहा है? नहीं मेरे भाई, मैं उससे जेलस फील नहीं कर रहा, मैं तुझे सिर्फ एक सिचुएशन बताता हूँ। मान ले आज से दो साल बाद, दो साल बाद जब दोनों सक्सेसफुल हो चुके हैं, एक प्रॉब्लम आती है जिसमें ए भी फंस चुका है, जिसमें बी भी फंस चुका है। अब तू मुझे खुद बता उस सिचुएशन को कौन अच्छी तरह डील करेगा और कौन उस सिचुएशन को मैसअप कर देगा। निन्यानवे परसेंट चांस है कि बी जिसको overnight success मिली थी वो उस सिचुएशन से डील नहीं कर पाएगा। ये जो overnight success होती है भाई, ये रहती भी फिर ओवरनाइट ही है। दस दिन की रहेगी, बीस दिन की रहेगी, चाहे वो पैसा हो चाहे वो फेम हो, इसने तुझे लास्ट में छोड़ के जाना ही है। भाई देख धनंजय, तेरी बात सही है, लेकिन बात तो अभी भी वही है ना कि मुझे सक्सेसफुल होना है और मुझे ये नहीं फ़र्क पड़ता कि चाहे मैं कैसे मर्जी हूँ, overnight success मिले या कुछ भी हो, मुझे सक्सेसफुल होना है यार। तो भाई मेरे पास तेरे लिए एक कहानी है छोटी सी, दो मिनट की। एक बार क्या होता है, एक आदमी एक बटरफ्लाई के कुकून को देखता है। अब कुकून तेरे को पता होगा क्या होता है, तो वो देखता है कि इस कुकून में हल्की हल्की मूवमेंट होनी स्टार्ट होती है, तो वो बैठ जाता है और घंटों तक उसे देखता रहता है। तो वो क्या देखता है कि जो बेबी बटरफ्लाई है वो उसमें से बाहर आने की कोशिश कर रही है, लेकिन वो कोशिश कर रही है, घंटे हो गए, दो घंटे हो गए, तीन घंटे हो गए, वो बाहर नहीं आ पा रही। तो एक टाइम आता है जब उस कुकून में से मूवमेंट होनी ही बंद हो जाती है और उस आदमी को लगता है कि शायद अब बटरफ्लाई ने हार मान लिया है या फिर अब बटरफ्लाई में हिम्मत नहीं बची बाहर आने की। तो वो आदमी क्या करता है, सीजर का एक पेयर लेता है और उससे जाके कुकून को काट देता है और बटरफ्लाई बाहर आ जाती है। लेकिन उससे क्या होता है, बटरफ्लाई बाहर तो आ जाती है लेकिन जो उसकी बॉडी होती है वो स्वेल हो चुकी होती है और उसकी लेग्स श्रिंक हो चुकी होती है, जिस कारण वो कभी भी उड़ नहीं पाती।
अब शायद तू मेरी बात का मतलब समझ गया होगा मैं कहना क्या चाहता हूँ। बटरफ्लाई बाहर बेशक आ गई, लेकिन क्या फ़ायदा ऐसे बाहर आने का जिससे वो पूरी ज़िंदगी उड़ नहीं सकी। overnight success तुझे मिल सकता है, लेकिन क्या फ़ायदा ऐसे overnight success का जो बाद में चला ही जाएगा, जो तुझे अंदर से खोखला कर देगा। अगर लाइफ में कोई रिजल्ट नहीं आ रहा ना भाई, तो उसके पीछे कोई रीज़न है। कर्मा तुझे कोई ऐसी चीज़ सिखा रहा है जो तुझे आगे जाके ज़रूरत पड़ेगी, जो तुझे लाइफ में इम्पोर्टेंट है। इसलिए अगर आज कोई रिजल्ट नहीं आ रहे ना तो दुखी मत हो, परेशान मत हो, सिर्फ प्रोसेस पे ट्रस्ट कर और काम करता रह। हार मत मान और काम करता रह।